जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कांग्रेस की हालत दिन ब दिन कैसी होती जा रही है ये किसी को भी आज के डेट में बताने की जरूरत नहीं है। जब आज़ादी के 75 साल के बाद में भी कांग्रेस को Bharat Jodo Yatra करनी पड़े, भले ही वो खुद को जोड़ने की कोशिश कर रही है, क्यों? क्योंकि ममता बनर्जी और नीतीश कुमार अपनी दावेदारी ठोक रहे हैं कि भैया राहुल गांधी जो हैं वो अपोजिशन के लीडर तो बिल्कुल भी नहीं बन सकते। तो इन्हीं सब चीज़ों को अंडर द कारपेट करने के लिए ये सारी चीज़ें की जा रही हैं और कहीं ना कहीं यही सब चीज़ें अब राहुल गांधी के लिए एक बहुत बड़ा सिरदर्द भी बनने वाली हैं। क्यों कुछ क्यों मतलब जिस तरीके से उन्होंने खाकी पैंट जो कि आरएसएस की यूनिफॉर्म में आता है उसको जलने वाली तस्वीर को पोस्ट किया है, वो साफ तौर पर दिखाता है कि कांग्रेस की मानसिकता अब लगातार नीचे की तरफ ही जाती जा रही है। कांग्रेस के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से संघ के गणवेश में शामिल खाकी हाफ पैंट को जलाने की एक तस्वीर साझा की गई, जिसके बाद इसे लेकर विवाद हो गया। इस तस्वीर में संघ के गणवेश को जलाने के साथ लिखा गया कि 145 दिन और बचे हैं। इस ट्वीट में कांग्रेस ने Bharat Jodo Yatra को देश को नफरत की बेड़ियों से आजाद करने और भाजपा आरएसएस द्वारा किए गए नुकसान को खत्म करने का प्रयास बताया है। खाकी पैंट जलाने की इस तस्वीर के सामने आने के बाद राहुल गांधी के लिए मुश्किल पैदा होने की संभावनाएं बढ़ गई हैं। कांग्रेस ने इसको लेकर ट्वीट करते हुए लिखा कि to free the country from shackles of hate and undo the damage done by BJP RSS, step by step we will reach our goal. दरअसल इसी साल जून में कर्नाटका के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता सिद्धरमैया ने भी आरएसएस के गणवेश को जलाने के लिए चड्डी जलाओ बर्न हाफ खाकी पैंट अभियान चलाने की बात कही थी, जिसके बाद पूरे कर्नाटका भर में कांग्रेस के जिला कार्यालयों से लेकर सिद्धरमैया के दफ्तर में भेजना शुरू कर दिया गया था इन पैंट्स को। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार हालात कुछ ऐसे हो गए थे कि सिद्धरमैया को हजारों की संख्या में खाकी हाफ पैंट के साथ ही अंडरवियर और चड्डी मिलना भी शुरू हो गई थी। देखा जाए तो ऐसा लगता है कि कांग्रेस के इस ट्वीट की प्रेरणा भी सिद्धरमैया से ही ली गई है। वैसे पॉसिबल है कि इस ट्वीट के बाद कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी को भी सिद्धरमैया की तरह ही बड़ी संख्या में खाकी हाफ पैंट के साथ ही अंडरवेयर और चड्डी मिलना शुरू हो जाए। अगर ऐसा होता है तो कांग्रेस के साथ ही राहुल गांधी के लिए भी अटपटे हालात में फंसने की स्थिति बन जाएगी और कांग्रेस की ओर से राहुल गांधी को 2024 से पहले रिलॉन्च करने के लिए बनाई गई Bharat Jodo Yatra को झटका भी लग सकता है, क्योंकि हर बदलते दिन के साथ Bharat Jodo Yatra के साथ कई विवाद भी जुड़ते जा रहे हैं और ये विवाद भी कोई छोटे मोटे नहीं है। कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra पहले ही विवादों में आ चुकी है। बीते दिनों राहुल गांधी के पादरी जॉर्ज पोन्नय के साथ मुलाकात करने पर भाजपा ने इस यात्रा को भारत तोड़ो यात्रा घोषित कर दिया था। दरअसल जॉर्ज पोन्नय ने राहुल गांधी से मुलाकात के दौरान ईसा मसीह को असली भगवान बताते हुए हिंदू देवी देवताओं पर सवाल खड़े कर दिए थे। वहीं केरल में दो गांधीवादी क्रांतिकारी के मेमन और पद्मश्री पी गोपीनाथन नायर के स्मारक का अनावरण में राहुल गांधी के ना पहुंचने पर भी विवाद हो गया था। ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra राहुल गांधी की एक नई विवाद यात्रा साबित होने वाली, क्योंकि राहुल गांधी साल 2024 से पहले का लॉन्चिंग पैड बताई जा रही Bharat Jodo Yatra के खिलाफ भाजपा ऐसी छोटी छोटी गलतियों का इस्तेमाल करने में कोई कोई कसर नहीं छोड़ेगा। इस ट्वीट के सामने आने के बाद भाजपा ने इसे कांग्रेस की हिंसा को भड़काने की कोशिश करार दिया है। वैसे पॉसिबिलिटी है कि आने वाले 145 दिनों में Bharat Jodo Yatra के साथ कई विवाद और जुड़ जाएं। वैसे यहाँ अहम बात यह है कि तमाम विवाद खुद कांग्रेस या फिर राहुल गांधी की ओर से ही खड़े किए जा रहे हैं। मतलब यहाँ पर बातें कुछ और चल रही हैं और निकल कर कुछ और चीजें आ रही हैं। पैंट जलाकर आप पता नहीं क्या कुछ हासिल कर लेंगे, ये एक बहुत मतलब अजीब सी बात है कि यहाँ पर कांग्रेस आखिर क्या हासिल करने वाला है, ये बचकानी चीज़ें और कुछ भी नहीं। लेकिन फिर भी ठीक है, जो करना है करिए भाई, हर मतलब अब आपके सामने करो या मरो की सिचुएशन है। एक और चुनाव आप हारे नहीं कि आपके ऊपर से लोगों का कॉन्फिडेंस अब वाकई में हट जाएगा। पंजाब जो कि इनका गढ़ हुआ करता था वो आम आदमी पार्टी ने छीन लिया है और साफ तौर पर कांग्रेस पार्टी से बड़ी इस समय आम आदमी पार्टी बनती हुई दिखाई दे रही है। मेरी सुनी फिलहाल नहीं। जय हिंद, जय भारत।